सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको बता दें, अनीता देवी बहन हैं और ये उत्तर प्रदेश के गाजीपुर ज़िले से आती हैं, जिन्होंने अपने वहाँ से एक जानकारी भेजी है। पंद्रह सौ रुपये इनके वहाँ पर क्रेडिट हुए हैं, यानी अकाउंट में आए हैं और ये पैसे कल तीन जुलाई को उनके खाते में आए हैं। और इन पैसों के बारे में और बताना चाहें कि ये निफ्ट के थ्रू उनके वहाँ पर पैसा भेजा गया है। तो इसमें बहन ने लिखा कि गुड नाइट सुधांशु भैया जी, क्योंकि शाम को उन्होंने मैसेज किया था। आ, यह मैसेज आया है पंद्रह सौ रुपये का, यह पैसा निफ्ट के थ्रू आया था, क्या यह बीएलओ का है कि सीबीई गतिविधि का, समझ में नहीं आ रहा है। आप वीडियो में बताए थे कि सीबीई का पैसा खाते में लगा है। जी हाँ, देखो सीबीई के पैसे भी खाते में लगे थे, इसके बारे में भी मैंने कल बताया था और वो जो लगे थे उनका प्रोसेसिंग वाला पूरा स्क्रीनशॉट भी दिखाया था। उसमें पर्पज़ में भी आप सबने देखा होगा कि वो सीबीई का ही पैसा था, लेकिन ये आपके वहाँ हो सकता है कि आपका बीएलओ का भी हो, क्योंकि तमाम जनपदों में अलग-अलग तरह से पैसे देखने को एक ही टाइम पर कभी-कभार मिल जाते हैं। जैसे कुछ जनपदों में बीएलओ के पैसे उसी दौरान आ जाते हैं। अब यहाँ पर अगर आपके वहाँ बिल वाउचर सीबीई के हाल फिलहाल में कुछ समय पहले जमा हो चुके हैं तो हो सकता है कि वो वाले हों, लेकिन संभवतः ये भी हो सकता है कि आपके बीएलओ के भी हों। दोनों संभावनाएं हैं क्योंकि सेम मद में पैसा आता। अब सेम मद में आने की वजह से ही ये कंफ्यूजनें पैदा होती हैं। इसके अलावा भी पंद्रह सौ में दो तरह के और पैसे आते, एक पंद्रह सौ राज्य सरकार का मानदेय आता, वो तो है नहीं, इस बात का तो यहाँ पर बिल्कुल पक्का आप समझ लीजिए, निफ्ट के थ्रू आया है और वो पीएफएमएस के थ्रू आता है, तो ये जिले की ट्रेजरी से लगा है। जाहिर सी बात है ये आपका बीएलओ का शायद हो सकता है, जहां तक मेरा अनुमान है। बाकी वो बहन जिनका सीबीई का लगा था वो तो उनका सीबीई का ही पैसा था, और कल एक बहन और थी जिनका बीएलओ का भी आया था, तो आपका ये बीएलओ का हो सकता है। कुसुम पांडे गाजीपुर से हैं, इनके वहां पर भी पंद्रह सौ रुपये आए हैं और इनके वहां पर भी जो पंद्रह सौ ये जो कल तीन जुलाई को आए हैं, ये पैसे भी निफ्ट के थ्रू ही आए हैं। ये आप देखिएगा, निफ्ट के थ्रू ही पैसे आए हैं, तो इनके वहां पर भी ये बीएलओ के पैसे हो सकते हैं। बहन ने पूछा ये किस चीज़ का पैसा है, तो ये शायद बीएलओ का आपका पैसा हो। ये चीज़ें यहाँ पर हैं। वहीं आगे चलते हैं, कुछ और बातें आपको बताते हैं। समाहरणालय सीतामढ़ी की तरफ से एक जानकारी आई है। कार्यहित एवं बाल विकास परियोजना में महिला पर्यवेक्षिका यानी सुपरवाइजर, इनके पदस्थापन में एक रूपता के दृष्टिकोण से निम्नलिखित महिला पर्यवेक्षिकाओं को निम्न प्रकार से स्थानांतरित करके पदस्थापन किया जाता है। आइए देखते हैं। गायत्री कुमारी सुपरवाइजर, गृह प्रखंड इनका सोनबरसा है, वर्तमान पदस्थापना इनका डुमरा ग्रामीण है और इनको नया जो पदस्थापित मिला है, जहां ट्रांसफर हुआ है, वो नानपुर दिया गया है।
ऐसे ही राधिका देवी जो सुपरवाइज़र हैं, रहने वाली भतनाहा वगैरह की हैं, यानी गृह प्रखंड इनका बथनाहा है, लेकिन डुमरा ग्रामीण में ये नौकरी अभी करती हैं। अब इनकी ट्रांसफ़र होकर के, यानी पोस्टिंग जो दूसरी है, यानी एक तरह से करो ट्रांसफ़र जो हो चुका है, बदली हो चुकी है, वो बोखरा में कर दी गई है। गायत्री कुमारी सुप्पी की रहने वाली हैं, यानी वो उनका गृह प्रखंड है, लेकिन बेलसंडा वगैरह में वर्तमान में वो सुपरवाइज़र हैं और वो सुरसंड वगैरह में भेजी जा रही हैं। सुनीता कुमारी बैरगनिया वगैरह में जो है वहाँ से आती हैं, यानी वहाँ की हैं और परसौनी वगैरह में नौकरी कर रही हैं। रुन्नी सैदपुर वगैरह में अब ये जाएंगी। वंदना कुमारी रीगा से हैं, पर जो है परसौनी में वर्तमान में तैनात हैं, सोनबरसा में अब ये जाएंगी। मधुमि जो है मधुमिता कुमारी हैं, डुमरा वगैरह का इनका गृह प्रखंड है, लेकिन बैरगनिया वगैरह में वर्तमान में जो है नौकरी कर रही हैं। बाजपट्टी वगैरह में इनका ट्रांसफ़र हुआ है। सावित्री कुमारी भतनाहा वगैरह में रहने वाली हैं, मेजरगंज वगैरह में इनका वर्तमान पदस्थापना है और डुमरा सदर वगैरह में अब ये जा रही हैं। कुमारी प्रियंका रीगा वगैरह में इनका गृह प्रखंड है, बाजपट्टी में वर्तमान में ये नौकरी कर रही हैं और सुप्पी में इनका ट्रांसफ़र वहाँ पर हुआ। प्रियंका कुमारी सोनबरसा वाली जो है उनका मेजरगंज में फ़िलहाल अभी वो तैनात हैं और अब ये डुमरा सदर वगैरह में जा रही हैं। तो ये कुछ सुपरवाइज़र बहनें हैं जिनका ट्रांसफ़र सीतामढ़ी में हुआ है। और भी आदेश हैं। कार्यहित एवं प्रशासनिक दृष्टिकोण से बाल विकास परियोजना कार्यालय में कार्यरत प्रखंड समन्वयक, इनको भी स्थानांतरित कर दिया गया है। इनमें बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट है तो हम सबके नाम यहाँ पर नहीं बताएंगे। अब जो भी जहाँ जा रहे हैं उनको जाने दीजिए। जैसे रहमत रजा हैं, डुमरा सदर वगैरह में तैनात हैं, रुन्नी सैदपुर वगैरह में अब जा रहे हैं, तो वो उतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है। गुड्डी कुमारी जी हैं जिन्होंने ये लेटर भेजे थे, इनमें से कुछ हम पहले भी दिखा चुके हैं, बाकी कुछ आज आपने देखे। जानकी भारती गाजीपुर से हैं, इनका भी कुछ कहना है, आइए देखते हैं। इन्होंने कहा, भाई यह फार्म जमा किया गया दिसंबर 20 को, दो बच्चों का और पैसा पाँच हज़ार रुपया मिला। अप्रैल माह में इसके बाद एक भी पैसा नहीं मिला। मैं एक आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हूं, मेरे ब्लॉक में मीटिंग हो रही थी तो इसी विभाग के कर्मचारी प्रचार करने आए थे, तो मैं अपनी समस्या रखी तो कहे फिर से सारे डॉक्यूमेंट जमा करेंगी तो फिर से चालू होगा। यह सब कागज़ तैयार करके जमा करने पर एक बार एक माह पैसा मिला, फिर मिलेगा कि नहीं, इसके बारे में बताइए कि सरकार की क्या मंशा है। अन्य राज्यों में यही चल रहा है। मैं गाजीपुर से हूँ, ज़िले में ज़िले से हूँ, ये सब उन्होंने लिख करके भेजा। तो देखो आ, ये बाल सेवा योजना जो मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना है, जो निराश्रित जो बालक हैं जिनके माता पिता नहीं हैं, उन बालकों की मदद के लिए ये योजना चलाई जा रही है। अब इनके वहाँ पर उन्होंने दिसंबर 2020 में शायद भरा था दो बच्चों का पैसा भी पाँच हज़ार रुपये मिला अप्रैल माह में, इसके बाद से कोई पैसा नहीं आया। तो अब दोबारा शायद हो सकता है भाई जो भी नियम हो एक बार पता कर लेना और दोबारा जो है फिल करके देख लेना। ये चीज़ें हैं और लाभार्थी को भी थोड़ा एक्टिव रहने की ज़रूरत है, जो भी उनके परिवार में अब जो है रह गए हैं, जो पालन पोषण बच्चे का कर रहे हैं। और ये रहा वो वाला आवेदन पत्र जो कि कई बार ऑल इंडिया पर दिखाया भी जा चुका है। सारे नियम कायदे जो इसमें हैं वो भी पहले भी बताए जा चुके हैं, तो आप लोग थोड़ा ध्यान यहाँ पर दे सकते हैं। आवेदन के समय निम्न अभिलेख और प्रमाण पत्र भी लगते हैं, वो सब यहाँ पर दे दिए गए। चाहो तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो। फिलहाल मैं यही कहना चाहूँगा, जानकारियाँ ये सब पूर्व में दिखाई भी जा चुकी हैं। अब देखिए आगे चलते हैं, मैं आपको कुछ नई बात बताने वाला हूँ जो आपके इस समय काम आएगी। दस्त से बचाव के लिए क्या ध्यान रखना है उन चीज़ों पर भी ध्यान दीजिए। अब बीमारियों वाला समय स्टार्ट हो चुका है क्योंकि बरसाती सीजन आ गया है, काफ़ी लोग बीमार होते हैं, तो ज़्यादातर छोटे जो बच्चे हैं उनको जो दस्त लगती हैं उसके संबंधित कुछ जानकारियाँ लिखी गई। जैसे छः माह तक के शिशु को केवल पहली बात तो स्तनपान कराएं, छः माह से बड़े बच्चों को स्तनपान के साथ पर्याप्त मात्रा में पूरक पोषाहार भी दें। बच्चों को स्तनपान कराने और भोजन कराने से पूर्व साबुन से अच्छी तरह उनके हाथ भी धोएं। खाना पकाने, बनाने, खिलाने, परोसने इसके पहले जो है कोई गंदी या दूषित पदार्थ हो आ, उनके हाथ जो है संपर्क में जब आते हैं तो गंदे हो जाते हैं, तो इसलिए उनको अच्छी तरह से आप धो लें। और फिर अगला जो पॉइंट दिया गया है, बच्चों को जैसे कि संभव हो उनको शौचालय की आदत भी डालें। ठीक, छोटे बच्चे हैं तो जो है ये सब चीज़ें तो यानी कुछ कुल मिलाकर के बहुत से लोग क्या करते हैं, आप देखे होंगे इधर उधर फेंक देते हैं मल वगैरह, तो वो उन चीज़ों को लेकर के भाई स्वच्छ रखिए भारत को, और साथ ही इससे बीमारियां भी फैलेंगी। तो अगर डायपर वगैरह प्रयोग किए जाते हैं तो उसको भी इधर उधर कहीं पर भी ना फेंके। बहुत से लोग हैं जो इधर उधर फेंक देते हैं, जो बहुत गलत बात है। माताएं बच्चों की जो है शौच प्रक्रिया के बाद अवश्य साबुन से हाथ धोएं। बच्चों में उम्र आधारित शौच प्रशिक्षण और हाथ धोना अवश्य सिखाएं। ये सब बातें हैं। तो सभी को जो है सफाई का विशेष तौर पर ध्यान रखना पड़ेगा और ये अच्छी आदत में से एक है और इसको आप आदत में लीजिए, डालिए हर कोई। आ, साथ ही और भी काफ़ी चीज़ें लिखी गई हैं, जैसे कि भोजन या फल गर्मी में बिल्कुल ना खाएं, जो कि खुले वाले जो फल हैं उनकी बात यहाँ पर की जा रही है। गर्मी के बाहर खुले में रखा भोजन या फल जूस जल्दी ही ख़राब हो जाता है तो वो खाने के योग्य नहीं रहता। शिशु के लिए इस्तेमाल होने वाले बर्तन भी अच्छी तरह से साबुन से धो लें। दस्त होने पर ओ आर एस का घोल दें, छाछ, मट्ठा, ताज़े फल ये सब दिया जा सकता है। ताज़ा जूस बिना चीनी के और चावल का माड़ का पानी, दाल का जूस, सादा स्वच्छ जल वो बार बार दिया जा सकता है। अगर ओ आर एस उपलब्ध ना हो तो गांव में आशा आंगनबाड़ी बहन जी से संपर्क भी लोग कर सकते हैं। और साथ ही जिंक की गोली भी दी जा सकती है तथा बरसात के मौसम में क्लोरीन की गोलियां पीने के पानी की टंकी में भी डलवाई जाती हैं। अगर ओ आर एस जिंक के बाद भी दस्त में सुधार ना हो, खतरे के लक्षण दिखें तो एम्बुलेंस 102 से एक वर्ष तक के बच्चों तथा इससे ऊपर के बच्चों के लिए 108, ये दो तरह से सेवाएं हैं। नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र पर उसकी मदद से आप भेज सकते हैं। बच्चों को आयु के अनुसार सभी ड्यू टीकाकरण भी अवश्य कराएं। अपने घर और आसपास की साफ सफाई रखें, पानी ना जमा होने दें, नालियों की सफाई नियमित करें। घर में या फ्रिज में कोई खाद्य पदार्थ दूषित या सड़ता हुआ प्रतीत हो तो तुरंत उसको फेंक दें। इसके उपयोग का जोखिम नहीं लेना चाहिए। ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। उथले हैंडपम्प का पानी ना इस्तेमाल करें, पीने वाले पानी की नियमित जांच भी कराओ। ये सब चीज़ें यहाँ पर ध्यान रखनी है और ग्राम विकास विभाग की इस काम में मदद ली जाए। तो ये कुल मिलाकर बातें दी गई थी। ये नंदन जी मिर्जापुर से जिन्होंने जानकारी भेजी थी, काफ़ी काम की जानकारी इनके द्वारा वो भेजी गई है।
अब देखिएगा, हम इस वीडियो में अभी थोड़ा हमारे पास समय है, मैंने शेष समय बचा लिया है, तो हम उस मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना वाले में जो मेन मेन प्रमाण पत्र टाइप से हैं वो दिखाना चाहेंगे क्या क्या लगता है। आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र, बैंक का खाता, माता व बच्चे का आधार कार्ड, जन्म प्रमाण पत्र, शैक्षणिक प्रमाण पत्र, पिता की, की जो अगर डेथ हुई है तो उसका प्रमाण पत्र, या माता की डेथ हुई तो उनका प्रमाण पत्र, दोनों की हो गई तो दोनों के लग जाएंगे। और ये सब चीज़ें यहाँ पर जो है रहती हैं। आगे देखिएगा, यहाँ पर अलग-अलग तरीके से सारी चीज़ें डिस्क्राइब कर दी गई हैं। जैसे कि हम आ, अगर बात करें कि श्रेणियाँ भी हैं इसमें, कौन सी श्रेणी के बच्चे हैं फिर उसी हिसाब से उनको मिलता है, और इसीलिए दोबारा रजिस्ट्रेशन कराने के लिए भी कहा जाता है। जैसे जीरो से अठारह वर्ष तक की आयु के ऐसे बच्चे जिनके माता-पिता या पिता या वैध अभिभावक को कोविड के अतिरिक्त किसी अन्य कारण से एक मार्च 2020 के बाद डेथ हुई हो गई हो तो उनको भी इसमें शामिल किया जा रहा है। तो कुल मिलाकर के आप लोग थोड़ा ध्यान दें, अगर आपके क्षेत्र में कोई ऐसा वैसा हो तो कोशिश करें एक बार उनका आवेदन करवाने के लिए। हो सकता है आपके बदौलत किसी गरीब परिवार या बेसहारा जो रह गए हैं बच्चे, उनको कुछ ना कुछ शासन से जो मदद के लिए नियम बने हैं उनके थ्रू आपकी वजह से उन तक वो लाभ जा पाए। इस वजह से थोड़ा प्रयास करिएगा। और सरकारी कामों में भाग दौड़ तो होती है, ये हम सब भली भांति जानते भी हैं। तो आज की इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। धन्यवाद।